नमस्कार, आप देख रहे हैं G B N twenty four news और मैं हूं आपके साथ सपना ठाकुर।
सूबे की योगी सरकार शिक्षा व्यवस्था को सुधारने के लिए लगातार प्रयासरत है और परिषदीय विद्यालय में हर संभव व्यवस्था देने को कटिबद्ध, ताकि कॉन्वेंट स्कूल की तरफ सरकारी स्कूलों में बच्चों को अच्छी शिक्षा मिल सके, पूरे संसाधन मौजूद हो। इसके लिए यूपी सरकार समय-समय पर स्कूल चलो अभियान सहित कई ऐसे कार्यक्रम चलाती है ताकि बच्चे ज्यादा से ज्यादा स्कूल जा सकें। लेकिन गवई राजनीति और सरकारी उदासीनता के कारण जिले का एक विद्यालय ऐसा है जो अपने निर्माण काल से अब तक आने जाने के लिए मार्ग के लिए तरस रहा है। यही नहीं, विद्यालय में पढ़ने वाले बच्चे और शिक्षक बारिश के मौसम में घुटनों तक कीचड़ से होकर विद्यालय पहुंचते हैं। इस दौरान कई बार शिक्षक और बच्चे घायल भी हो गए हैं। आए दिन कीचड़ में बच्चे गिरते रहते हैं, लेकिन विद्यालय निर्माण के 25 साल बीत जाने के बाद भी विद्यालय के लिए रास्ता मुहैया नहीं हो पाया। यह हाल जिला मुख्यालय से सटे विद्यालय का है, जहां पर इस विकट परिस्थिति में बच्चों को पढ़ने विद्यालय जाना पड़ता है। सबसे बड़ा खतरा बच्चों को जहरीले जंतुओं से है। यही नहीं, छात्रों और शिक्षकों को कीचड़ से होकर गुजरने का वीडियो भी सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है। आपकी टीवी स्क्रीन पर जो नजारा दिख रहा है, ये बच्चे खेतों में पानी और कीचड़ के बीच मस्ती नहीं कर रहे हैं, बल्कि मजबूरन इसको विद्यालय में छुट्टी होने के बाद इस कीचड़ भरे रास्ते से अपने घर लौटना पड़ रहा है। कीचड़ के बीच से ये बच्चे पठन पाठन के लिए विद्यालय में आते हैं और छुट्टी होने के बाद इसी रास्ते से घर भी लौटते हैं। ये नज़ारा जिले के सदर ब्लॉक के मसौनी गांव स्थित प्राथमिक विद्यालय का है। यहाँ पर उन्नीस सौ सत्तानवे में प्राथमिक विद्यालय का निर्माण तो करा दिया गया था, लेकिन विद्यालय निर्माण के दौरान इस बात का ध्यान ही नहीं रखा गया कि विद्यालय के लिए सड़क मार्ग कहाँ है और बच्चे हो या शिक्षक हो, इस विद्यालय पर कैसे आ जाएंगे।